फाइब्रोडिनोमा फीमेल्स के ब्रेस्ट के अंदर होने वाली एक साधारण रसॉली है, साधारण यानि कि इसमें कैंसर नहीं होता और ये यंग फीमेल्स में काफ़े कौमंधी पाया जाता है, जाहतर cases में ये एक side पर होता है, कुछ cases में दोनो side भी हो सकता है और किसी patients में ये एक होता है और कई patients में multiple भी हो सकते हैं इनके size भी vary करते हैं और इसके होने का कोई खास कारण भी usually नहीं होता ये usually breast के अंदर freely move करते हैं, breast की skin या पिछली wall के साथ ये चिपके नहीं होते इसलिए इसे breast mouse का भी नाम दिया जाता है इसका diagnosis पक्के तोर पर बनाने के लिए कभी कभा doctors कुछ test भी करवाते हैं जैसे की breast का scanning ultrasound या x-ray या जिसे हम mammography के नाम से जानते हैं या फिर इसमें एक पतली सी needle डाल कर FN इसी नाम का एक test भी कैदा सकता है जिससे पता चलता है कि वाके इसमें cancer के cell हैं या नहीं हर एक patient जिसे fibro adenoma है उसे operation की जरूत नहीं होती अगर आपको ऐसा रखता है कि इसकी वज़े से आपको pain है या आपको ये swelling देखने में अच्छी नहीं लग रही है या आपके मन में बहुत डर बैट गया है कि ये कहीं cancer ना हो तो उन cases में आप doctor से request करके इसे निकलवा सकते हैं अगर गांट छोटी है तो उसी हिस्से को सुन करकर निकाला जा सकता है और अगर ये बहुत बड़ी है तो कुछ conditions में patient को भिहोश करकर फिर ये operation किया जाता है patient के बाद इस गांट को test के लिए भीजा जाएगा जिसमें बचा हुआ doubt भी clear हो जाएगा कि ये cancer है ये नहीं कुछ patients में ये गांटे धीरे धीरे age के साथ कम होकर अपने आप ठीक भी हो सकती है और कुछ patients में धीरे धीरे बढ़ भी सकती है तो ऐसा बताना कि किस patient में ये बढ़ेंगी ये कम होगी ये जारतर cases में possible नहीं होता और time चलते ही पता चल पाएगा कि time के साथ इनका size का क्या होगा झाल